खास मुलाकात मुकेश चोड़सिया के साथ सिर्फ मुजफर पुर्लाइबनाव और विहार लाइबनाव पर नमस्कार स्वागत है आपका विहार लाइबनाव मुजफर पुर्लाइबनाव की हमारे खास पर प्रोग्राम खास मुलाकात आज हमारे साथ AICC के मेंबर जितेंद्र कुमार है भारत की दूसरी सबसे बड़ी पार्टी विपक्ष में है जितेंद्र कुमार जी बिहार के मुद्दों को लेकर आज बात करेंगे आपसे हम कल नगर विकास मंत्री मुझफरपूर के उन्होंने स्मार्ट सिटी का सिलान्याश किया है पाँच प्रोजेक्ट का इस पर सबसे पहले आप क्या कहेंगे मुझफरपूर स्मार्ट सिटी की जहां तक बात है तो मुझफरपूर स्मार्ट है नहीं अब मंतरी जी चुनाओ के समय में स्मार्ट सिटी का उद्गाटन करते हैं ये थोड़ा हैरान करने वाला है और मुझफरपुर कितना स्मार्ट है मुझफरपुर के किसी भी नागरिक से आप पूछिए वो बताएंगे मुझफरपुर कितना स्मार्ट है मुझफरपूर के मुद्दों पर अगर चुनाओ की बात की जाए चुनाओी साल है 2020 बिधान सवा चुनाओ होने वाले हैं यहां के मुद्दों पर कब चुनाओ होगी आपकी पाटी का क्या स्टैंड होगा मुझाफरपूर के मुद्दों पर जो आपने सवाल पूछा है मुझाफरपूर का मुद्दा एक अपने आप में बहुत बरा मुद्दा है मैंने पिछले इंटर्विव में भी बताया था कि मुझाफरपूर सिर्फ मुझाफरपूर नहीं है यह बिहार जैसे बरे प्रदेश जो अपने आप में एक देश राष्ट के बरावर है और मुझाफरपुर अपने आप में 30-40 लाख अबादी लिए एक राज्जी के बरावर है तो उत्तर विहार की अगोसी तराजधानी होने के नाते मुझाफरपुर के विकास के फुट माइने है मुझाफरपुर के विकास से पूरे उत्तर विहार में विकास की एक नई परंपड़ा का सुरुवात होगा और मुझाफरपुर तो वैसे भगवलिक तोर पे वैसे जगह पे है जहां से उत्तर विहार जाने वाली अधिकतर गारियां गुजरती है तो मुझाफरपुर का विकास के बहुत बरे माइने है मान लीजे लोकसभा सीट तो आपके खाते में रहती है कॉंग्रेस के खाते में मुझाफरपुर लोकसभा की सीट रहती है विधान सभा की सीट अगर आपके पार्टी को मिलता है तो आपकी पार्टी क्या क्या करेगी मुजफर पुड़ी जिले के लोक सभा का सीट सामानेत कौंग्रेस पार्टी के साथ नहीं रहा लेकिन चलिए लोक तंतर में ये सब चलता रहता है हार, जीत, दल, बदल, गट्ट बंधन सब चलता है लेकिन कुछ नेतिक मुल्यों के साथ इस सब चीज़ों को अगर किया जाए तो ज़्यादा बेहतर है इस बार विधान सभा चुनाओं में आपके हिसाब से विधायक कैसा होना चाहिए मुजफरपुर का वही सवाल फिर से मैं बचना चाहता हूं मुझफरपुर का बिधायक तो बहुत डैसिंग होना चाहिए काम करने वाला होना चाहिए और मुझाफरपूर के विकास के बताया ना बहुत सारे मायने हैं मुझाफरपूर की ट्राइफिक, मुझाफरपूर का पॉलोशन लेबल, मुझाफरपूर का इंडस्ट्रियल डवलपमेंट, मुझाफरपूर में एक न्यू टाउन सीप की जरूरत, मुझे फरपुड में एरपोर्ट जो बहुत पहले से है पहले उस पे छोटी छोटी जहाजे उतरा भी करती थी अब वो बरसों से बंद है मुझे फरपुड में अच्छी ट्रेनों का परिचालन मुझे फरपुड में लीची का केंद्र है मुझे फरपुड में लीची परसंस सब्सक्राइब की बहुत जरूरत है तो मुझफपुर में को 10 वर्सों में देखा है मुझफपुर के लोगों में अब अपक्षा कॉंग्रस से ही लोगों का रहेगा और एक कहावत है यहां के लोगों को मुझफपुर के अस्थानियों लोगों को खास करके नए लोगों को एक आउसर मिलना चाहिए इसके बाद ही पता लगेगा कि वो बोलते हैं या करते हैं हम लोग काम में भी स्वास रखने वाले लोग हैं बातों में नहीं जब आपकी सरकार थी तब इंद्रा गांधी आई थी मुझफरपूर एयरपोर्ट पर तो कॉंग्रेस की सरकार में वो हुआ था कि इंद्रा गांधी एयरपोर्ट पर उतरी थी यहां का बहुत लगाओ है यहां की जनता एयरपोर्ट चाहती है तो अगर आपकी सरकार आती है अगर आपके पार्टी के विधायक मुजफरपूर से बनते हैं, तो कैसा प्रियास करेंगे एरपोर्ट के लिए? निश्य तुर्प से मुझाफरपूर में एयरपोर्ट की बहुत जरूरत है क्योंकि मुझाफरपूर में एयरपोर्ट होने का मतलब सिर्फ मुझाफरपूर में एयरपोर्ट नहीं होगा मुझफरपुर में एरपोर्ट होने से पूरे तिरूत में, सारन में, इबन दर्भंगा कमिशनरी के जिले के लोगों को भी फायदा होगा और इस से हमारे प्रज़्दानी है पटना उस पे बोज भी कम होगा मुझफरपुर एरपोर्ट की बहुत सखत जरूरत है, पूरे बिहार में अभी पटना के बाद सबसे ज़्यादा जरूरत मुझफरपुर में एरपोर्ट की है अस्पिटल भी यहां पर नहीं है, कुछ बड़ा अस्पिटल जैसे एम्स की तरह इहां भी उसके तरज पर कोई होस्पिटल होना चाहिए या एम्स होना चाहिए, इसमें क्या कहें? हाँ, निशित रुक से एम्स की अस्थापना यहां होनी थी, जिसे लगता है कि अस्थानिय राजनीतिक, राजनीतिग्यों के वज़ा से यह मुद्दा भी, मुझे लगता है कि कहीं दरभंगा ना सिफ्ट हो जाए, जैसे यह एरपोर्ट भी सिफ्ट हुआ, लेकिन अभी तक दरभंगा में भी स्टार्ट नहीं हुआ है, तो एमसी नहीं कुछ और भी प्राइवेट सेक्टर के अच्छे होस्पिटल्स की जरूरत है, और बिहार सरकार को भी अपने होस्पिटल्स के गुनवत्ता को बढ़ाते हुए, उसको भी जो भी होस्पिटल सरकार के हैं, ज आपको नहीं लगता कि बिहार में विपक्ष थोड़ा कमजोर हो चुका है, और बिपक्ष आवाज नहीं उठाता है? नहीं, विपक्ष कभी कमजोर नहीं होता है, यह आप लोग बुड़ा नहीं मानेंगे, यह कहीं नहीं मीडिया के द्वारा विपक्ष को कमजोर बताया जाता है, विपक्ष कमजोर नहीं, विपक्ष सालीन है, हम हमारे समय में अभी देखे जब भारत में, यूपी एवन, लोगों ने गैस सिलिंडर तीन सो रुपे के आसपास बेचा जब कच्छे तेल का भाव बहुत उपर था पेट्रोल डीजल सबको भी सबसिडाइज लोगों ने उस समय काफी आंदोलन किया था और आज वही लोग उसी तीन सो रुपे के गैस सिलिंडर को आट सो रुपे में बेच रहे हैं जब कि कच्छा तिल सस्ता है ऐसे ही पेट्रोल डीजल में भी इस्तिती बनी हुई है और बहुत सारे मुद्दे हैं मुद्दों की कमी नहीं है हम लोग सालीन है हम लोग नहीं चाहते कि बहुत ज़्यादा आंदोलन किया जाए और फिर काम नहीं किया जाए क्योंकि अभी बिहार में ही देखा जाए बिजली का भौव कितना उपर है साधे साथ रुपे युनिट के आसब आस है क्या यह बहुत जादा ने यह राश्ट्री अथे सब्ली में और पर उ इस पता हैं और अधोलन पर नहीं करते हम लोगों तो बीच जाते हैं और गाता इस्जिति बताएं मश्वलिब कि तब क्या था अब क्या है इतने कम समय में बहुत सारे चीजे हैं जैसे डॉलर कहा गया जीडिपी कहा गया इन सब कोई मुद्धों पर बाचित होनी है जाते जाते क्या कहना चाहेंगे मुझफरपूर की जनता को आप अपने तरफ से जितेंदर कुमार क्या कहेंगे कि झावई साल है चुनाव आने वाला है उसके मत्द में मुझफरपूर के जनता को तकी मुझफरपूर बहार का अगोसित राज़धानी है और बिहार ने पूरी दुनिया को ग्यान ग्यान दिया है कभी नालंदा संस्तान से खभी बिक्रम्चिछ सिला सेaza आज मुझफरप को काफी कुछ दिया जा सकता है हमारे हाँ रेंड वाटर हर्वेस्टिंग इस्ट्रक्चर है जिससे हमारे हाँ जल जमाव नहीं होता है हम अपने घर को भी फूली सैनिटाइज करके रख हुए मुझापपु के बरी समस्या है मैं जिसका ब्रीडिंग हर तीसरे दिन हो जाता ह है उसको भी हमने अपने डिसिंफेक्टेंट सैनिटाइजर से कंट्रोल किया हुआ है हमने कई योगों पेस का ट्रायल करवाया है मुझापपु कि एक बहुत बड़ी समस्या है तो कई एक एक स्वाबलंबी विकास के तरफ जो मुझापपूर आने वाले समय में पूरे प् प्रकृतिक संसादनों के साथ रहेंगे और प्रकृति और बिग्यान का एक अद्वुत मेल होगा ऐसी मेरी उमेद है कि मैं बहुत जल्द ये समाज और राश्ट्र को स्वाबलंबी बनना बहुत जरूरी है आत्म निरभरता बहुत जरूरी है और पाटी कोई हो काम अच्छी के मेंबर जितेंद्र कुमार से इन्होंने बताया कि किस तरीके से मजफरपृ का विकास हो सकता है इनके कुछ आइडियाज भी हैं इन्होंने भी उसको शेयर किया और कहीं न कहीं उर्जा को पूरी तरह से बचाने के लिए सोलर प्लांट का इन्होंने खुद आप कह सकते हैं कि उप्योग किया है जो की सक्सेस फूल में तो खास मुलाकात में आज बस इतना ही आगे फिर आप से मिलेंगे किसी अगली शक्षियत के साथ तब तक अपने होश्ट और दोस्त मुकेश चौरसिया को दीजिए इजाज़त नमस्कार गुड़ देंग खास मुलाकात मुकेश चौरसिया के साथ सिर्फ मुजफर को लाइबनाओ और विहार लाइबनाओ पर